Good morning students of fourth class, myself Surjeet Kaur. और आज मैं आपको हिंदी व्याकरण का लेसन नंबर एक भाषा समझाने जा रही हूँ। भाषा क्या है? आप सभी ने इन पशु पक्षियों को की आवाज़ों को तो सुना ही होगा कि इनकी आवाज़ें किस प्रकार की हैं। इनकी आवाज़ों को जब हम सुनते हैं तो इससे हमें ये नहीं पता चलता कि ये क्या कहना चाहते हैं। तो इनकी आवाज़ें भाषा नहीं है, वे एक प्रकार की ध्वनियाँ हैं, वे केवल आवाज़ें हैं। तो मैं अब आपको बताऊंगी कि भाषा क्या है। भगवान ने हमें इन पशु पक्षियों से अलग बनाया है, हमें बोलने और लिखने, सुनने, समझने की शक्ति दी है। उसी से रिलेटेड ही है भाषा। भाषा क्या है? आओ बच्चों, आज मैं आपको भाषा के बारे में बताऊं। जैसा कि ये बच्चा अपने मन में सोच रहा है कि ये कितने सुंदर चांद सितारे हैं, ये चमचम करते चांद सितारे हैं। जब तक ये बच्चा अपने मन में इन बातों को सोच रहा है तो ये उसके मन के भाव हैं। जब वो बोलकर आपको बताएगा तो वो भाषा होगा। तो भाषा की परिभाषा क्या लेंगे हम? अपने भाव एक दूसरे तक पहुंचाने के साधन को भाषा कहते हैं। इसका मीनिंग क्या है, इसका अर्थ क्या है कि मेरे मन में जैसे कोई भाव या विचार आ रहे हैं तो मैं बोलकर या लिखकर किसी भी तरीके से आप तक वो भाव अपने पहुंचा दूंगी। जैसे कि एक बच्चा है, उसको बहुत ठंड लग रही है, तो वो बोल के अपनी माँ से कहेगा कि मम्मा मुझे बहुत ठंड लग रही है। तो वो क्या होगा, उसने अपने बोल के विचार अपने मम्मा तक पहुंचा दिए, तो वो एक प्रकार की भाषा है। जब मनुष्य अपने भाव दूसरे तक किसी भी तरीके से पहुंचा देता है और दूसरों के विचारों और भावों को समझता है, वह भाषा है। अब हम भाषा के रूप करेंगे। इसके रूप क्या है? इसके मुख्य रूप से दो रूप हैं, बोलकर या लिखकर। हम अपने विचार दूसरों तक दो तरीके से पहुंचा सकते हैं, पहले नंबर पर बोलकर और दूसरे नंबर पर लिखकर। जैसे कि इस चित्र में बताया गया है कि एक माँ अपने बच्चों को उठा रही है, उठो बेटा सवेरा हो गया। वो बोलकर अपने बच्चे को उठा रही है, तो वो क्या हुआ, भाषा का मौखिक रूप। जब मनुष्य बोलकर अपने विचार दूसरों को बताता है, जिस जैसे कि इस चित्र में दिखाया गया है कि माँ बोलकर अपने बच्चों को उठा रही है, तो जब बोलकर हम विचार प्रकट करेंगे तो वो मौखिक भाषा है, वो भाषा का मौखिक रूप है। अब मैं आपको लिखित भाषा के बारे में जानकारी बताऊंगी। जैसे इसमें एक बच्चा अपने मित्र को पत्र लिख रहा है, उसके मन के जो भी भाव हैं, विचार है, उसके मन में जो भी बातें आ रही हैं, वो अपने मित्र को लिखकर अपनी बातें पहुंचा रहा है। तो जब वो बच्चा, ये जब एक व्यक्ति अपने भाव लिखकर प्रकट करेगा, दूसरों को बताएगा, तो वह भाषा का लिखित रूप होगा। इस प्रकार भाषा के हमने दो रूप सीखे, एक मौखिक रूप। मौखिक रूप का मतलब है बोलकर अपने विचार बताना, लिखित रूप का मतलब है लिखकर अपने विचार दूसरों तक प्रकट करना।
<clears throat> इसकी परिभाषा में करेंगे हम, जब हम अपनी बात बोलकर दूसरों तक पहुंचाते हैं वह भाषा का मौखिक रूप है। जैसे कि मैंने आपको समझाया, इसके उदाहरण लीजिए, जैसे कि बातचीत में, इसमें कुछ लड़कियां हम देख रहे हैं कि आपस में बातें कर रही हैं, वह बोलकर बातें कर रही हैं तो वह भाषा का मौखिक रूप हुआ। दूसरे चित्र पे आ जाइए, इसमें एक नेता भाषण दे रहा है तो वह भाषण भी बोलकर दे रहा है तो वह भाषा का मौखिक रूप है। तीसरे चित्र में आ जाइए, इसमें एक वृद्ध महिला है, बच्चे की नानी या दादी हो सकती है, वो बच्चों को बोलकर किस्से कहानियाँ सुना रही है तो वह बोलकर अपने विचार प्रकट कर रही है, यह भी भाषा का मौखिक रूप हुआ। फोर्थ नंबर पे आ जाइए, चौथे नंबर पे पिक्चर में हम क्या देख रहे हैं कि बच्चे बोलकर पढ़ रहे हैं, बोलकर पढ़ रहे हैं, वो समाचार पढ़ सकते हैं, कविता पढ़ सकते हैं, कुछ भी पढ़ सकते हैं, तो वो बोलकर अपने विचार बता रहे हैं तो वो भी क्या है, भाषा का मौखिक रूप। आगे पांचवें नंबर पे हम देख रहे हैं कि ये नाटक का दृश्य लग रहा है, नाटक का चित्र है, तो इसमें भी वो बोलकर नाटक कर रहे हैं, बोलकर क्रियाएं कर रहे हैं, तो वह भाषा का मौखिक रूप हुआ। इस तरह हमने मौखिक रूप के उदाहरण सीखे। अब हम लिखित भाषा सीखेंगे। लिखित रूप क्या है, इसकी परिभाषा क्या लेंगे। जब हम लिखकर अपने विचार दूसरों तक पहुंचाते हैं वह भाषा का लिखित रूप है। मीन्स हम लिखकर हमारे मन में जो बात आ रही है हम दूसरों तक लिखकर पहुंचा रहे हैं तो वह भाषा का लिखित रूप है। इसका उदाहरण क्या लेंगे, जैसे पत्र, कविता, कहानी, लेख आदि लिखने में, जैसे एक व्यक्ति कुछ लिख रहा है, पत्र लिख रहा है, कविता लिख रहा है, कहानी लिख रहा है, अपने मन की बातें वो लिख कर बता रहा है। जब लिख कर की बात आएगी वह लिखित रूप है। जैसे समाचार हमारे घर पे रोज अखबार आती है तो वो लिख कर आती है, वह भाषा का लिखित रूप होता है। जैसे हम परीक्षा में अपने प्रश्नों के उत्तर लिखते हैं, हमारे एग्जाम्स होते हैं, क्वेश्चन पेपर आते हैं, हम उनके आंसर लिख कर बताते हैं बच्चों को, तो वह भाषा का लिखित रूप है।
क्या है लिपि के बारे में जानकारी दूंगी। भाषा के लिखित रूप को लिपि कहते हैं। भाषा के हमने कल दो रूप किए थे, मौखिक रूप और एक लिखित रूप। लिखित रूप जो हम लिख कर प्रकट करते हैं तो उसका जो रूप है उसको हम लिपि कहेंगे। ये हमारा एग्जाम्पल है, इधर देखिए दस रुपये जैसे लिख के प्रकट कर रहे हैं तो ये लिखित रूप है, ये लिपि है। ये इंग्लिश में टेन रुपीज़ लिखा हुआ है, ये भी लिपि है। ये उर्दू में लिखा हुआ है दस रुपये है, तो ये भी क्या है, लिपि है। तो हम ये देखेंगे इन सभी भाषाओं की लिपि कौन कौन सी है। हिंदी भाषा की लिपि का नाम देवनागरी है। तो हिंदी भाषा में जो हम लिखते हैं, जैसे दस रुपये हिंदी में लिखा हुआ है, तो दस रुपये हिंदी में लिखा हुआ है तो हमारी ये क्या हुई लिपि इसकी, देवनागरी। अंग्रेजी भाषा की लिपि को रोमन लिपि कहते हैं। ये ten rupees, ten rupees English में लिखा हुआ है तो ये हमारी लिपि क्या हुई, इसकी लिपि क्या हुई, रोमन लिपि। उर्दू भाषा की लिपि फारसी है, ये नीचे उर्दू भाषा में लिखा हुआ है तो उर्दू भाषा की लिपि कौन सी है, फारसी। आज हमने लिपि सीखी और लिपि के अनेक अनेक भाषाओं के, विभिन्न भाषाओं की लिपि के नाम सीखे। अब मैं आपको एक विशेष बात बताना चाहूँगी। हमने भाषा के दो रूप सीख लिए, मौखिक और लिखित। एक भाषा का विशेष रूप और है सांकेतिक भाषा। सांकेतिक में संकेतों द्वारा, इशारों द्वारा प्रकट की गई भाषा। जो व्यक्ति बोल सुन नहीं सकते या देख नहीं सकते, उनकी भाषा का रूप सांकेतिक होता है। जो व्यक्ति बोल नहीं सकते, वो बोलेंगे नहीं तो मौखिक भाषा का प्रयोग नहीं होगा। सुनेंगे नहीं, देखेंगे नहीं, लिख नहीं सकते, वो तो लिखित भाषा का प्रयोग नहीं होगा। तो वो अपने भाव कैसे प्रकट करते हैं? मूक बधिर रोग में जो व्यक्ति देख नहीं सकते, बोल नहीं सकते, वो अपने दोनों हाथों की उंगलियों व अंगूठे के संकेतों द्वारा अपने मन की बात बताते हैं। संकेतों द्वारा बताते हैं, इशारों द्वारा बताते हैं, वो सांकेतिक भाषा हो गई। और दृष्टिहीन व्यक्ति मीन्स it means इसका मतलब है जो व्यक्ति नहीं देख सकते, वो बोलकर बताएंगे, मौखिक रूप में बताएंगे, अथवा वो ब्रेल लिपि, उनकी लिपि कौन सी हो गई? क्योंकि लिखित भाषा को लिपि कहते हैं, देवनागरी हिंदी की लिपि है, जैसे मैंने आपको ऊपर बताया। तो जो अकेला बोलकर प्रकट करेगा उनकी लिपि है ब्रेल लिपि। तो बच्चों, हमने इस भाषा के पाठ से क्या क्या सीखा? फर्दर पहले भाषा सीखी, अपने मन के भाव एक दूसरे तक पहुंचाने के साधन को भाषा कहते हैं। इसके रूप सीखे, मौखिक रूप मीन्स बोलकर प्रकट करना अपने भाव, लिखित रूप लिखकर प्रकट करना, सांकेतिक रूप संकेतों द्वारा या इशारों द्वारा प्रकट करना। भाषा के लिखित रूप को लिपि कहते हैं। हमने इसमें लिपि सीखी कि जो हम लिखकर प्रकट करते हैं उसे हम लिपि कहते हैं। Okay, thank you.